जय हिंद दोस्तों, जब भी देश की बात होती है तो सिर्फ इसमें भौगोलिक सीमाएं ही शामिल नहीं होती है, इसमें देश में रहने वाले लोग और वहाँ की संस्कृति भी शामिल होती है। और जब हम लोगों की बात करें तो इसमें महिला और पुरुष के साथ साथ एक ऐसा वर्ग भी शामिल है जिसे हम LGBTQ कहते हैं। और आज सुप्रीम कोर्ट में इसी मुद्दे पर बहस हो रही है कि क्या LGBTQ से संबंधित लोगों को, जो सेम सेक्स पीपल हैं, उनको शादी का अधिकार देना चाहिए या फिर नहीं। तो दोस्तों, इस संबंध में हम काफी पहले से पढ़ते आए हैं, चर्चा सुनते आए हैं। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने होमोसेक्सुअलिटी को डीक्रिमिनलाइज कर दिया, यानी कि अगर एक ही जेंडर के लोग अगर आपसी सहमति से सेक्सुअल रिलेशंस बनाते हैं तो इसे आपराधिक प्रवृत्ति नहीं माना जाएगा। अब चूंकि सुप्रीम कोर्ट पहले ही होमोसेक्सुअलिटी को डिक्रिमिनलाइज कर चुका है, तो अब ऐसे लोग जो समान सेक्स के हैं और एक दूसरे के साथ में अपना भविष्य का जीवन यापन करना चाहते हैं, तो उन लोगों के सामने एक बड़ी प्रॉब्लम यह है कि चूंकि ऑलरेडी वो तय कर चुके हैं कि they have to live their further life together, but they are not getting the rights as a married couple. Heterogeneous couple को जो राइट्स प्राप्त होते हैं वो राइट्स उन्हें प्राप्त नहीं हो रहे हैं। अब चूंकि साथ में रह रहे हैं पर शादी नहीं कर सकते, अगर शादी कर भी लेते हैं तो उसे कानूनी मान्यता प्राप्त नहीं है, इसलिए ये लोग ना तो बच्चा गोद ले सकते हैं, ना ही इनके पास जो है इनहेरिटेंस के राइट होते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, सवाल यह है कि जब एक अकेला व्यक्ति बच्चा गोद ले सकता है तो फिर ये होमोसेक्सुअल कपल बच्चा गोद क्यों नहीं ले सकते, या फिर इन्हें अपनी इनहेरिटेड प्रॉपर्टी में अधिकार क्यों नहीं मिलना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में इसी बात को लेकर के बहस चल रही है। केंद्र सरकार का तर्क यह है कि होमोसेक्सुअलिटी सिर्फ इलाइट क्लास के तक ही सीमित है, जबकि सुप्रीम कोर्ट का यह कहना है कि ऐसे कोई फैक्ट्स उपलब्ध नहीं हैं जिससे साबित किया जा सके कि होमोसेक्सुअलिटी सिर्फ इलाइट क्लास तक ही शामिल है। हाँ, ये जरूर हो सकता है कि शहर में रहने वाले इलाइट क्लास के लोग, चूंकि अब सोसाइटी हमारी थोड़ी फ्री हो रही है, लिबरल हो रही है, तो ये खुलकर के सामने आ रहे हैं और अपने अधिकारों की मांग कर रहे हैं। हो सकता है जब इन्हें कानूनी सुरक्षा प्रदान की जाए तो दूसरे एरियाज, गांवों से भी लोग बाहर निकल करके आ सके। अब बात यहाँ आती है कि क्या हमारा समाज इन्हें स्वीकार्यता देगा। चूंकि हिंदू मैरिज एक्ट के अनुसार विवाह एक संस्कार है, वहीं मुस्लिम्स में विवाह एक कॉन्ट्रैक्ट है जिसमें मेल और फीमेल जो है दो अलग-अलग बायोलॉजिकल एंटिटी है। LGBTQ के राइट्स की डिमांड करने वाले लोगों का कहना यह है कि जब होमोसेक्सुअलिटी में मैरिज को लीगल किया जाएगा तब इन्हें मेल फीमेल कंसिडर करने के बजाय इन्हें दो इंडिविजुअल्स कंसिडर किया जा सकता है और इनकी शादी को स्पेशल मैरिज एक्ट के अंदर मान्यता दी जा सकती है। दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि स्पेशल मैरिज एक्ट क्या है। तो स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 में आया था, जिसमें दो ऐसे लोग जो अलग-अलग धर्म से संबंध रखते हैं आपस में शादी कर सकते हैं। अब चूंकि यहां पर बात आती है कि हिंदुस्तान में शादी से रिलेटेड नियम कायदे अलग-अलग हैं, एक महिला को शादी करने के लिए 18 वर्ष कंप्लीट करना चाहिए, जबकि पुरुष की शादी के लिए 21 इयर्स की एज कंप्लीट होना चाहिए।
पिटिशनर्स की ओर से उनके वकील ने यह भी बताया कि जब महिला महिला आपस में शादी करे तो उनके शादी की एज 18 वर्ष तय की जा सकती है, जबकि पुरुष पुरुष शादी करे तो उनकी उम्र की न्यूनतम आयु सीमा जो है वो 20 वर्ष तय की जा सकती है। इसी में सुप्रीम कोर्ट के सीजेआई ने सवाल खड़ा कर दिया कि आप एक तरफ तो होमोसेक्सुअल लोगों की शादी के दौरान कह रहे हो कि इन्हें मेल फीमेल कंसिडर ना करते हुए दो इंडिविजुअल्स कंसिडर किया जाए, और जब मेल फीमेल की बात आ रही है तो एक के लिए 18 और एक के लिए 21 ईयर्स उम्र तय की जाए। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर बात यही हो रही है कि ये लोग अपने राइट्स की मांग कर रहे हैं और इनके राइट्स के पक्ष में इनके एडवोकेट्स अलग-अलग दलीलें दे रहे हैं और काफी हद तक सुप्रीम कोर्ट इन दलीलों से सहमत भी नजर आ रहा है। वहीं सरकार ये नहीं चाहती कि अभी होमोसेक्सुअलिटी को, जो है इसे लीगल स्टेटस दिया जाए, इनकी शादी को कानूनी मान्यता दी जाए। ये था हम मेरा विचार। आप अपने विचार इस टॉपिक पर बनाइए और निश्चित तौर पर अगर आप SSB interview के लिए जाएंगे तो यहाँ पर आपसे क्वेश्चन जरूर हो सकते हैं कि आप होमोसेक्सुअलिटी के बारे में क्या सोचते हैं, क्या इन लोगों को अधिकार दिया जाना चाहिए, क्या भारतीय समाज इन्हें आ, मान्यता प्रदान करेगा। तो जब मान्यता की बात हो रही है तो चूंकि ऑलरेडी होमोसेक्सुअलिटी को डिक्रिमिनलाइज किया जा चुका है, यानी कि एक ही जेंडर के लोग अगर सेक्सुअल रिलेशंस बनाते हैं तो उसे अपराध नहीं माना गया है, तो फिर इन लोगों की शादी को भी शायद समाज मान्यता प्रदान कर दे। और इसके पीछे भी तर्क दिए जा रहे हैं कि हमारे खजुराहो के जो टेम्पल्स हैं उन टेम्पल्स में इस तरह के पिक्चर्स डिपिक्ट हैं जो कहीं ना कहीं इसकी फेवर में पिक्चर बयां करते हैं। तो बात यहाँ पर कंप्लीट नहीं होती है, आगे देखते हैं society इसको किस तरह से लेती है और आप किस तरह से खुद के लॉजिक्स डेवलप कर सकते हैं। video अगर अच्छा लगा है तो इसे अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत, इंकलाब जिंदाबाद, भारत माता की जय।